हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा ficus plant लेकर आया हूं। मैं हूं आपका Ayan. Welcome to tree lover Ayan. Friends, आज हम इस Ficus Compacta का बारे में कुछ जानेंगे और देखेंगे कि इसका कैसा propagation होता है और इसे आप bonsai बनाना चाहते हैं तो कितना अच्छा bonsai बनता है इसमें। तो देख सकते हैं मेरे पास ये जो प्लांट है ये कितना ट्रंक मुझे अच्छा मिला है। पहले देख लीजिए, इसका ट्रंक लाइन आप देख सकती हैं आप।
फ्रेंड्स, इसी तरह सा नया नया प्लांट देखने के लिए और उसी प्लांट के बारे में जानने के लिए अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे भी बजा दीजिए, क्योंकि मैं जैसा एक नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक चला जाए। पहले फ्रेंड्स, हमने जो प्लांट पर वायरिंग किया था चलिए उसे निकाल देते हैं। उसके बाद इस प्लांट के ऊपर काम करेंगे और इस प्लांट का कैसा केयर करना है उसके बारे में मैं बताऊंगा। जो वायरिंग मैंने किया था वो देख सकता आप, वायर बाइट हुआ है, इसलिए मुझे इस वायर को निकालना पड़ा। देख सकते हैं फ्रेंड्स आप, इसका जो पत्ता है वो बहुत पास पास में है, इसलिए शायद इसका नाम Ficus Compacta है। ये मुझे एक ब्रांच मिल गया और ये दूसरा ब्रांच और ये लीडर ब्रांच हो गया है, उसे भी थोड़ा मैंने बेंड कर दिया है। यहाँ पर दो मैंने ट्रंक चॉप किया था, उस पर मैंने प्लांट बना लिया। इस कटिंग से बहुत अच्छा ग्रोथ हो जाता है। ये देखिए मेरा पहला कटिंग, और इसे अभी थोड़ा हम कुछ वायरिंग करके शेप दे देंगे। फिर से देखिए उसी वायर को मैंने किस तरह सा मिट्टी का अंदर वायर दे के इसी प्लांट को कुछ ट्विस्ट कर दूंगा, जो कि बाद में ये जब ग्रो हो जाएगा तो वो इजीली मुझे अच्छा एक शेप मिल जाएगा bonsai के लिए। ये प्लांट्स बहुत अच्छा सुइटेबल है bonsai के लिए। मिनी नेचर प्लांट इसी प्लांट को लेकर आप बना सकते हैं। देखिए मैं कितना अच्छा तरीके से इससे वायरिंग कर लिया। अभी मैं ट्विस्ट कर, कर रहा हूँ, वो इजीली ट्विस्ट हो रहा है क्योंकि ये वायरिंग को अच्छी तरह से सह लेती है।
और इसका पत्ता भी बहुत छोटा पत्ता है, अच्छा लगता है। आप जब इस प्लांट को ट्रिमिंग करेंगे या कुछ cutting करेंगे तो जो न्यू ग्रोथ है उसे छोड़ के आपको ट्रिमिंग करना है या cutting करना है। देखिए, मैं तीन प्लांट इसी प्लांट से बना लिया हूँ और ये इसको अभी मैं ग्रो करूँगा, लेकिन बहुत ज़्यादा शूट्स यहाँ पर निकला है, इसलिए मुझे जितना शूट्स चाहिए उतना ही शूट्स रख के अलग ब्रांच को मैं निकाल दूंगा। चलिए अभी थोड़ा क्लीन कर देते हैं। देखिए, ये ऊपर की तरह ये ब्रांच आ रहा है तो इसे अभी हम निकाल देते हैं। इस तरह से हम सीजर के माध्यम से इसे निकाल देंगे और प्लांट को यहाँ पर दो साइड से दो ब्रांच रख के फिर से ऊपर की कैनोपी तरफ जाएंगे। और भी ये ज़रूरत पड़ेगी तो ग्रोथ दे के हम कुछ डिजाइन करेंगे तो इसे भी ट्रंक चॉप कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स इसे अभी ग्रो करने देंगे और मानसून में इसे रिपोर्टिंग करेंगे बोनसाई सॉइल दे के, तभी जाकर हम कुछ इसे और शेप भी दे सकते हैं। देखिए, यहाँ पर जो दो ब्रांच आया है इसे मैं निकाल दूंगा। इसी को अभी इसका जो लोकेशन चाहिए इस प्लांट को, वो सन डायरेक्ट सनलाइट भी इस प्लांट ऊपर पड़ेगा तो ये प्लांट इजीली सह लेगा, यानी ये आउटडोर में बहुत अच्छा ग्रो करता है और इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ता है, क्योंकि ये ज़्यादा वाटर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको चेक करना है जब वाटरिंग करना है इसी प्लांट को कि ऊपर का जो सॉइल है वो ड्राई होना चाहिए, तभी जाकर आप इसी प्लांट पर वाटरिंग करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, जब आप समर में, गर्मियों में आपका जो विंड है वो ड्राई हो जाएगा तो आपका मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा मिट्टी में। इसीलिए फ्रेंड्स, इस तरह सा ficus plant के लिए आप ईंट का टुकड़े यूज़ कर सकते हैं आपका सॉइल मिक्सचर में, क्योंकि वो ईंट का टुकड़े मॉइस्चर बना रखता है प्लांट को देने के लिए, इसलिए सॉइल मिक्सचर में आप रख सकते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने अभी प्रून कर रही है। अभी यहाँ पर मैं एक ब्रांच बना के यहाँ पर पेड़ बनाऊंगा और एक राइट साइड में भी ब्रांच रखूंगा, यहाँ पर ट्रिम कर दूंगा।
और यहाँ पर एक पेड़ बना लूँगा। जब आप इस तरह सा ट्रिम या प्रून करेंगे तभी जाकर आप बोनसाई बना सकते हैं। यानी मिनी नेचर में प्लांट को लाने के लिए ट्रिमिंग और प्रूनिंग बहुत ज़रूरी है, इसके लिए आपको डरना नहीं है। अभी फर्टिलाइज़र इसी प्लांट को देने के लिए, क्योंकि आप एक छोटा सा पॉट में या ग्रो बैग में ग्रो कर रही है, इसलिए आपको रूटीन से फर्टिलाइज़र देना चाहिए इस प्लांट को। महीने में एक बार आप लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर करना। Thank you friends for watching.